नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है दैनिक समाचार विश्लेषण। सत्र के विषय आपके समक्ष हैं। आज के सत्र में हम चर्चा करेंगे संतानवेवा संविधान संशोधन व सुप्रीम कोर्ट का निर्णय, नवीन ई-कॉमर्स नियम व आलोचनाएं, कोविड-19 और चिर तनाव तथा गंगा नदी और माइक्रोप्लास्टिक पर। सत्र के अंत में हम मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न की चर्चा करेंगे, जिससे संबंधित उत्तर संरचना भी हम आपको देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला एडिटोरियल आपके समक्ष है, इसे पेज नंबर 6 से लिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर 2 में पॉलिटी से है। यह संदर्भित है संतानवेवा संविधान संशोधन और सुप्रीम कोर्ट के निर्णय से। हमारे द्वारा इससे पहले 10 जुलाई 2021 और 21 जुलाई 2021 के डीएनए में सहकारिता और सुप्रीम कोर्ट के निर्णय से संबंधित आर्टिकल्स को कवर किया गया था, जिसे आप देख सकते हैं। संतानवेवा संविधान संशोधन अधिनियम एक बार फिर से चर्चा में आ गया है, क्योंकि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने इसके संदर्भ में एक नवीन निर्णय दिया है। इसके माध्यम से सुप्रीम कोर्ट द्वारा संतानवेवें संविधान संशोधन की वैधता को बरकरार रखा गया है, लेकिन उसके द्वारा प्रस्तुत एक हिस्से को खारिज कर दिया गया है जो संविधान और सहकारी समितियों के कामकाज से संबंधित है। इस पूरे वाद विवाद को समझने से पहले सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि जब हम बात करते हैं सहकारिता की तो उससे क्या तात्पर्य है और भारत में सहकारिता के संदर्भ में किस प्रकार के प्रावधान और उदाहरणों को हम देख सकते हैं। जब हम बात करते हैं सहकारिता की तो सहकारिता से तात्पर्य एक ऐसे जन केंद्रित उद्यम से है जिसका स्वामित्व, नियंत्रण और संचालन उसके सदस्यों द्वारा ही किया जाता है और इसके माध्यम से उसको संचालित करने वाले सदस्य एक समान सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक आवश्यकताओं के साथ ही अपनी आकांक्षाओं को भी पूरा करना चाहते हैं। इस प्रकार एक सहकारी संगठन को एक साझा लक्ष्य प्राप्त करने के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि यह उसमें शामिल लोगों को सामूहिक सौदेबाजी की शक्ति के द्वारा उनको महत्वपूर्ण रूप से सशक्तिकृत करता है और इस प्रकार से सहकारी संगठन लोगों द्वारा जमीनी स्तर पर गठित संगठन के एक महत्वपूर्ण उदाहरण के रूप में देखा जाता है। भारत में सहकारी क्षेत्र के संदर्भ में अनेक उदाहरणों को हम देखते रहे हैं, जिसमें कृषि और पशुपालन के क्षेत्र में अमूल इसका सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण है, जिसके तहत आज इसमें 3.6 करोड़ दूध उत्पादकों को इसका लाभ प्राप्त हो रहा है। इसी प्रकार से बैंकिंग और वित्तीय क्षेत्र में प्राथमिक कृषि ऋण समितियां भी इसका एक महत्वपूर्ण उदाहरण है, जो कृषकों को महत्वपूर्ण इनपुट्स जैसे कि बीज और उर्वरक आदि के संदर्भ में सहायता दिए जाने के लिए काफी महत्वपूर्ण रूप से ग्रामीण स्तर पर कार्य करती हैं। इसी प्रकार से भारत में मार्केटिंग के क्षेत्र में और आवासन के क्षेत्र में भी हम सहकारी समितियों के उदाहरणों को देखते हैं और इसमें उपभोक्ता सहकारी समितियां भी काफी महत्व रखती हैं, जिसका उदाहरण अपना बाजार और केंद्रीय भंडार है। इसके अलावा हम बैंकिंग क्षेत्र में भी सहकारी कंपनियों के उदाहरण को देखते हैं, जिसमें सहकारी बैंक काफी महत्वपूर्ण है। भारत में सहकारिता को संवैधानिक प्रावधान के माध्यम से तब महत्वपूर्ण दर्जा दिया गया जब भारत सरकार द्वारा संतानवेवें संविधान संशोधन अधिनियम 2011 के माध्यम से सहकारिता से संबंधित प्रावधानों को संविधान में शामिल कर लिया गया। इसके माध्यम से देश के नागरिकों को सहकारी समितियों के गठन के अधिकार को एक मौलिक अधिकार के रूप में स्थापित किया गया और साथ ही साथ अनुच्छेद 43 बी के माध्यम से राज्यों पर भी यह जिम्मेदारी डाली गई कि वह अपने क्षेत्र विशेष में सहकारी समितियों को बढ़ावा देने के लिए कार्य करेंगे। इसी प्रकार से इस प्रावधान के माध्यम से भाग 9 बी को संविधान में शामिल किया गया, जो सहकारी समितियों के निगमन, विनियमन और संगठन संबंधी प्रावधान करता है और इसे हम संविधान के अनुच्छेद 243 ZS से 243 ZT में पा सकते हैं। हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि सहकारिता का जो विषय है वह सातवीं अनुसूची में राज्य सूची में सूचीबद्ध है और इसी के चलते कुछ महत्वपूर्ण विवाद भी उपजते हैं जिसका संबंध सुप्रीम कोर्ट के निर्णय से है। यदि हम संतानवेवें संविधान संशोधन के अधिनियम की कुछ विशेषताओं की बात करें तो यह है सहकारी समितियों के निगमन, विनियमन और समापन से संबंधित प्रावधान करने के साथ ही इस बात को भी निर्देशित करता है कि एक सहकारी समिति में निदेशकों की अधिकतम संख्या 21 सदस्यों से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा इसमें जो बोर्ड बनाया जाता है उसके प्राधिकारियों की संख्या और उनको निर्वाचन करने से संबंधित प्रावधानों को भी शामिल किया गया है, जिसके तहत निर्वाचित सदस्य और उनके पदाधिकारियों के संदर्भ में चुनाव की तारीख से पांच साल की निश्चित अवधि में उनका निर्वाचन किया जाता है और इसके संचालन के लिए एक प्राधिकरण या निकाय की स्थापना का भी प्रावधान किया गया है। साथ ही साथ यदि किसी प्रावधान आदि के माध्यम से किसी सहकारी समिति के निदेशक मंडल को अधिक्रमित या निलंबित किया जाता है तो उसके लिए भी छह महीने की अधिकतम सीमा को निर्धारित किया गया है और इसके तहत जो समितियों द्वारा क्रियाकलाप किए जाते हैं उनका लेखा परीक्षण भी स्वतंत्र और पेशेवर आधार पर किए जाने का प्रयास किया जाता है। साथ ही साथ सहकारी समितियों की गतिविधि को भी सार्वजनिक दायरे में लाया गया है और इसके तहत सहकारी समितियों के सदस्यों को सूचना का अधिकार भी प्रदान किया गया है। सहकारी समितियों की गतिविधि और खातों की आवधिक रिपोर्ट प्राप्त करने के लिए राज्य सरकारों को सशक्त बनाया गया है ताकि राज्य सरकारें इसके संदर्भ में प्रावधान करके अपने राज्य विशेष में संचालित सहकारी समितियों को बेहतर ढंग से प्रावधानित कर सकें, ताकि उनके राज्य विशेष में सहकारी समितियां स्वतंत्रता और पारदर्शिता के साथ उत्तरदायित्व के भाव के साथ भी कार्य कर सकें। इसके अलावा प्रत्येक सहकारी समिति के बोर्ड में अनुसूचित जाति या जनजाति के लिए एक सीट के आरक्षण का प्रावधान किया गया है और महिलाओं के लिए दो सीटों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है। साथ ही साथ यदि सहकारी समिति में किसी प्रकार की अनियमितता देखी जाती है तो उससे संबंधित अपराधों में दंड की व्यवस्था को भी इस संविधान संशोधन के माध्यम से किया गया है। अब प्रश्न ये उठता है कि आखिर क्यों सुप्रीम कोर्ट ने इसके एक हिस्से को रद्द कर दिया है? तो इसको समझने के लिए हमें इसकी पृष्ठभूमि को भी समझना होगा। जैसे कि जब संतानवेवें संविधान संशोधन को 2011 में प्रस्तुत किया गया और इसे 2012 में लागू कर दिया गया, तो उसके बाद से ही अनेक राज्य और संगठनों ने इस बात पर आपत्ति उठाई कि सहकारी समिति का विषय एक राज्य सूची का विषय है और यदि केंद्र सरकार इसके संदर्भ में प्रावधान करना चाहती है तो उसे राज्यों की सहमति के आधार पर ही किया जाना चाहिए। यही कारण है कि संतानवेवें संविधान संशोधन को उसके लागू होने के बाद ही चुनौती दे दी गई और मामला गुजरात उच्च न्यायालय में गया। गुजरात उच्च न्यायालय ने इस बात को सही माना कि इसको लागू किए जाने के संदर्भ में राज्यों की सहमति ली जानी चाहिए थी और उसके द्वारा संविधान संशोधन के विरुद्ध निर्णय दे दिया गया। हालांकि मामला सुप्रीम कोर्ट में गया और अब सुप्रीम कोर्ट ने भी संतानवेवें संविधान संशोधन के कुछ प्रावधानों को रद्द करने के संदर्भ में जो गुजरात उच्च न्यायालय का 2013 का फैसला आया था उसको बरकरार रखा और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चूंकि सहकारी समितियों के संदर्भ में कानून बनाने का अधिकार राज्य सूची का विषय है, अतः संसद को सहकारी समितियों के संदर्भ में कानून बनाने के संदर्भ में राज्यों से भी सहमति ली जानी चाहिए थी और चूंकि संसद ने ऐसा नहीं किया, इसीलिए संतानवेवें संविधान संशोधन के कुछ प्रावधानों को रद्द कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा ये जो प्रावधान किया गया है वह केंद्र सरकार के इस तर्क के बावजूद किया गया है कि संतानवेवें संविधान संशोधन से संबंधित अनेक प्रावधान राज्यों को सहकारी समितियों के संदर्भ में कानून बनाने की उनकी शक्ति से वंचित नहीं करते हैं। केंद्र सरकार का इस पूरे मामले के संदर्भ में कहना है कि केंद्र ने यह संशोधन इसलिए प्रस्तुत किया था क्योंकि वह सहकारी समितियों के प्रबंधन में एकरूपता लाना चाहती थी और इसके द्वारा किसी भी रूप में राज्यों की शक्ति को नहीं छीना गया है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट का यह तर्क है कि अगर केंद्र द्वारा इसके संदर्भ में एकरूपता हासिल करने के लक्ष्य को प्राप्त किया जाना था तो उसे संविधान के अनुच्छेद दो के तहत ऐसा करना था, जिसके तहत संसद दो या दो से अधिक राज्यों की सहमति से उन राज्यों के लिए कानून बनाने की शक्ति को रखती है। हमें ये समझना होगा कि सहकारी समितियों का विषय राज्य सूची में आता है और इसके संदर्भ में मुख्य रूप से अधिकार राज्य विधानसभाओं को दिया गया है और यदि संसद द्वारा कोई कानून बनाकर राज्य विधानसभाओं को इस संदर्भ में किसी भी प्रकार से निर्देशित किया जाता है तो इस प्रकार के परिवर्तन को किए जाने के लिए संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो के अनुरूप कार्य किया जाना चाहिए था, जिसके अनुसार किसी भी संविधान संशोधन को पारित किए जाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा संसद में उस संविधान संशोधन को दो तिहाई बहुमत से पारित कराने के अलावा कम से कम आधे राज्य विधानसभाओं के साधारण बहुमत से उसको अनुसमर्थित करने की भी आवश्यकता थी। और चूंकि केंद्र सरकार ने केवल संसद से ही संविधान संशोधन को पारित कराया, राज्य विधानसभाओं की अनुमति नहीं ली, इसी आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने अब इससे संबंधित प्रावधान को रद्द कर दिया है। अब हमें ये समझना है कि भाग नाइन बी का जो संतानवें संविधान संशोधन से संबंधित प्रावधान है वह केवल तभी तक प्रभावी है जब तक कि यह विभिन्न राज्यों में कार्य करने वाली सहकारी समितियों से संबंधित है। यानी ऐसी सहकारी समितियां या बैंक जो कई राज्यों में कार्य कर रही हैं उनको विनियमित किए जाने के संदर्भ में केंद्र राज्य के प्रावधान को बना के रखा गया है। हालांकि दूसरे प्रकार के प्रावधान आदि को रद्द कर दिया गया है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय के बावजूद सहकारिता का जो महत्व है वह कम नहीं हो जाता, क्योंकि विशेष रूप से राज्य स्तर पर और ग्रामीण स्तर आदि पर अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दिए जाने के दृष्टिकोण से इसकी काफी महत्ता है और साथ ही साथ समुदायों का सशक्तिकरण किए जाने के लिए भी हम इसके महत्व को समझ सकते हैं। सहकारिता के माध्यम से स्थानीय स्तर पर नेतृत्व का विकास भी किया जा सकता है, इसी के चलते इसको काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय के माध्यम से सहकारी समितियों द्वारा सामना की जाने वाली विविध बाधाएं भी सामने आ गई हैं, क्योंकि हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा जो नवीन सहकारिता मंत्रालय बनाया गया था उसमें भी इस प्रकार का तर्क दिया गया था कि किस प्रकार से राज्य स्तर पर विविध प्रकार की सहकारी समितियां बाधाओं का सामना कर रही हैं। इसमें स्थानीय राजनेताओं का अत्यधिक प्रभाव, अप्रभावी संगठन और नेतृत्व क्षमता के साथ ही विविध सरकारी बैंकों में समय-समय पर आने वाले घोटाले भी इसका महत्वपूर्ण उदाहरण है कि किस प्रकार से केंद्र सरकार को इसकी आवश्यकता महसूस हुई कि वह इसका बेहतर प्रबंधन किए जाने की दिशा में सार्थक प्रयास को कर सके। हालांकि विशेषज्ञों का कहना है यदि इस प्रकार के किसी प्रयास को किया जाना था तो उसको राज्य सरकार के सहयोग से ही किया जाना था और यदि हम राज्य सरकार के सहयोग के बिना राज्य सूची के किसी विषय पर कानून बनाएंगे तो निश्चित ही यह मामला संघवाद से जुड़ जाएगा और इस रूप में इसका अंतिम निर्णय सुप्रीम कोर्ट द्वारा ही किया जा सकता है। ऐसा देखा भी गया है और अब सहकारी समितियों के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट का निर्णय संघवाद के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। हमें यह भी समझना होगा कि भारत में सहकारिता आधारित जो आर्थिक विकास का मॉडल है वह काफी प्रासंगिक है, क्योंकि इसमें प्रत्येक सदस्य जिम्मेदारी की भावना से कार्य करता है। इसीलिए केंद्र और राज्य दोनों ही सरकारों को सहकारिता की भावना के तहत आगे कार्य करते हुए इसे बढ़ावा देने के लिए कार्य करना होगा और सुप्रीम कोर्ट का निर्णय इसमें एक महत्वपूर्ण प्रावधान जोड़ सकता है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर सात में दिए गए एक अन्य आलेख की, जिसका संबंध जीएस पेपर थ्री में अर्थव्यवस्था से है। यह संदर्भित है नवीन ई कॉमर्स नियमों और उनसे संबंधित आलोचनाओं से। हमारे द्वारा 23 जून 2021 के डेली न्यूज एनालिसिस में भी इससे संबंधित विवेचना की गई थी, जिसे आप देख सकते हैं। केंद्र सरकार के द्वारा इस साल के जून में ई कॉमर्स को लेकर नवीन नियमों को जारी किया गया था और इसके माध्यम से सरकार ने उपभोक्ता संरक्षण ई कॉमर्स नियम 2020 में महत्वपूर्ण परिवर्तनों को किया है। इन परिवर्तनों के माध्यम से उपभोक्ताओं के अधिकार को बढ़ाए जाने की बात कही जा रही है और साथ ही साथ विविध प्रकार की जिम्मेदारियों को भी ई कॉमर्स कंपनियों को दिया गया है। इसके तहत ई कॉमर्स कंपनियों को अब शिकायतों का निवारण करने के लिए शिकायत निवारण अधिकारियों की नियुक्ति करनी होगी और साथ ही साथ यदि कोई वस्तु ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म से बेची जाती है तो उस वस्तु और सेवा के खराब होने की स्थिति में ई कॉमर्स की भी जिम्मेदारी को तय किया गया है। साथ ही साथ नियमों के माध्यम से ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर मेक इंडिया पहल को बढ़ावा दिए जाने का प्रयास किया गया है ताकि इस ऑनलाइन जगत में भी स्वदेशी वस्तुओं को बढ़ावा दिया जा सके। हालांकि नियमों की अनेक आधारों पर आलोचना की जा रही है, जिसे हमें समझना होगा। अनेक विशेषज्ञों का कहना है कि जिस प्रकार से नवीन ई कॉमर्स नियमों को व्यापकता दी गई है वह आगे चलकर काफी जटिलताओं को पैदा कर सकता है। जैसे कि इन नियमों को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बेचे जाने वाली सभी वस्तुओं और सेवाओं के संदर्भ में लागू कर दिया गया है। हालांकि ई कॉमर्स का क्षेत्र अत्यंत व्यापक है और यह अनेक मंत्रालयों के अधीन कार्य कर सकता है। इससे एक ओवरलैपिंग की समस्या पैदा हो जाएगी, जिससे आधिकारिकता पर नियंत्रण का प्रश्न खड़ा हो सकता है। जैसे कि प्रतिस्पर्धा आयोग द्वारा ई कॉमर्स क्षेत्र पर नजर रखी जाती है और साथ ही साथ इसमें उपभोक्ता संरक्षण मंत्रालय आदि की भी भूमिका होती है। तो इस तरीके से यदि हम इन नियमों को अत्यंत व्यापक रूप में लागू करेंगे तो इससे यह प्रश्न खड़ा हो सकता है कि किस विषय पर किस मंत्रालय का अधिकार है और इसके संदर्भ में अधिकारिता के नियंत्रण को लेकर भविष्य में वाद विवाद देखा जा सकता है। साथ ही साथ इन नियमों के माध्यम से ई कॉमर्स क्षेत्रों में बड़ी बड़ी कंपनियों को विनियमित किए जाने का प्रयास किया गया है, लेकिन हमें यह समझना होगा कि यदि हम बड़ी बड़ी कंपनियों को विनियमित करने के लिए नियमों की श्रृंखलाओं को जारी करेंगे तो इसका महत्वपूर्ण रूप से नकारात्मक प्रभाव छोटी कंपनियों पर पड़ेगा, क्योंकि उनको इन नियमों का अनुपालन करने के लिए अन्य व्यवस्थाओं को करना होगा, जिससे उनकी वस्तुओं की लागत बढ़ सकती है। इस रूप में यह नियम एक प्रकार से प्रति उत्पादक यानी काउंटर प्रोडक्टिव भी हो सकते हैं। जब हम नियमों को बहुलता रूप में लागू करते हैं और जटिल रूप में लागू करते हैं तो इसका नकारात्मक प्रभाव अंततः छोटी कंपनियों को ही होता है। इसलिए हमें नियमों को कम से कम रखते हुए उसे सरलीकृत बनाए जाने की आवश्यकता है। हाल के समय में यह भी देखा गया है कि किस प्रकार से विविध प्रकार की ई कॉमर्स कंपनियां अपने पास ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए विविध प्रकार के डीप डिस्काउंट यानी बड़े-बड़े डिस्काउंट और फ्लैश सेल आदि आयोजित करती हैं। नवीन ई कॉमर्स कंपनियों द्वारा इस प्रकार के बड़े-बड़े डिस्काउंट्स को हतोत्साहित करने के लिए इनको प्रतिबंधित करने का प्रावधान किया गया है, किंतु अनेक बार यह भी देखा जाता है कि इस प्रकार की जो सेल्स होती हैं वह उपभोक्ताओं के ही हित में होती हैं। अतः विशेषज्ञों का कहना है कि यदि हम इस प्रकार की सेल्स को पूर्णतः प्रतिबंधित कर देंगे तो इससे उपभोक्ताओं का हित प्रभावित होगा। अतः हमें इसके संदर्भ में पूर्णतः प्रतिबंध लगाने की बजाय उसे विनियमित करने के लिए प्रयासों को करना होगा। ई कॉमर्स के संदर्भ में हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि जो ई कॉमर्स है वह मार्केट प्लेस सिद्धांत के आधार पर कार्य करती है, जिसमें फ्लिपकार्ट और अमेजॉन जैसी कंपनियां एक ऑनलाइन बाजार के रूप में काम करती हैं। उनके द्वारा खुद कोई माल बेचा नहीं जाता, अपितु उनके प्लेटफॉर्म पर आकर विविध प्रकार की कंपनियां अपने उत्पादों को बेचती हैं। तो इस रूप में यदि किसी उत्पाद के खराब होने की स्थिति में सीधे अमेजॉन और फ्लिपकार्ट को ही दोषी ठहराया जाएगा तो यह एक प्रकार से मार्केट प्लेस सिद्धांत का ही उल्लंघन होगा, क्योंकि उनके द्वारा सीधा सामान नहीं बेचा गया है, अपितु उन्होंने माल बेचे जाने के लिए एक प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य किया है। विशेषज्ञों का मानना है कि यदि वस्तुओं के खराब होने की स्थिति में अमेजॉन आदि को ही जिम्मेदार ठहराया जाने लगेगा तो यह मार्केट प्लेस को ही जिम्मेदार ठहराए जाने के समान होगा, जिसे सही निर्णय नहीं कहा जा सकता है। विशेषज्ञों का यह भी कहना है कि वर्तमान में जिस तरीके से ई कॉमर्स क्षेत्र में बड़ी-बड़ी कंपनियों के एकाधिकारवादी प्रवृत्ति को देखा जा रहा है, उनके डोमिनेंस को देखा जा रहा है, इस प्रकार के एकाधिकारवाद और मोनोपोली को रोके जाने के संदर्भ में ही इस प्रकार के नियमों को लागू किया गया है। किंतु हमें यह भी समझना होगा कि इन क्षेत्रों को लागू किए जाने के संदर्भ में भारत के प्रतिस्पर्धा आयोग द्वारा भी काफी बेहतर कार्य किया जा रहा है। तो यदि हम ई कॉमर्स नियमों को जटिल बनाने के बजाय प्रतिस्पर्धा आयोग को और शक्तिशाली बनाएं, इसे और अधिक शक्ति दें, तो इस प्रकार के डोमिनेंस, एकाधिकारवाद और मोनोपोली को ज्यादा बेहतर ढंग से प्रबंधित किया जा सकता है। यह कुछ ऐसी चिंताएं हैं जिसको हमें ई कॉमर्स नियमों के संदर्भ में ध्यान रखना होगा, तभी हम भारत में ई कॉमर्स क्षेत्रों का विनियमन और बेहतर ढंग से कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर सात में दिए गए एक अन्य एडिटोरियल की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में स्वास्थ्य से है। यह संदर्भित है कोविड-19 और चिर तनाव यानी क्रॉनिक स्ट्रेस से। कोविड-19 का प्रभाव दो साल से जारी है और अनेक विशेषज्ञों का ये मानना है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन के पश्चात यह लोगों के जीवन को सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाली घटना बन गया है। इसके माध्यम से न केवल लोगों के जीवन में व्यवधान आए हैं, अपितु इससे लोगों के व्यक्तिगत और कार्यशील जीवन में भी नाटकीय परिवर्तन आ रहे हैं। इससे न केवल लोगों में बीमारी बढ़ रही है, अपितु इसका प्रभाव लोगों के व्यवहारों पर भी पड़ रहा है, जिसके चलते उनमें तनाव की मात्रा बढ़ती देखी जा सकती है। जब हम बात करते हैं जैविक विज्ञान की, तो हमें ये समझना होगा कि यदि कोई व्यक्ति लगातार तनाव की स्थिति में बना रहता है तो इससे उसका स्वास्थ्य काफी नकारात्मक रूप से प्रभावित होता है। तनाव की स्थिति में होने पर शरीर द्वारा कॉर्टिसोल हार्मोन को स्रावित किया जाता है और कॉर्टिसोल हार्मोन के लंबे समय तक शरीर में बने रहने से हृदय संबंधी बीमारियां होने का खतरा बना रहता है। इससे नींद भी प्रभावित होती है और अनेक प्रकार के मूड से संबंधित व्यवधान देखे जाते हैं, जिसमें एंग्जाइटी यानी चिंता और डिप्रेशन यानी अवसाद महत्वपूर्ण है। लगातार होने वाले तनाव से लोगों के मस्तिष्क पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, जिससे मस्तिष्क की कोशिकाएं यानी सेल्स नष्ट हो सकती हैं, जिससे आगे चलकर मस्तिष्क छोटा भी हो सकता है। इससे व्यक्तियों की याद रखने और सीखने की क्षमता पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। व्यवहार संबंधी विज्ञान के अनुसार व्यक्ति जब तनाव की स्थिति में होता है तब वह बेहतर निर्णय नहीं ले पाता है, जिससे उसकी सुभेद्यता बढ़ सकती है। हाल के समय में यह भी देखा गया है कि किस प्रकार से भविष्य की निश्चितता के चलते अनेक बार गलत निर्णय लिए गए हैं और यह आर्थिक क्षेत्र में भी देखा जा रहा है। इसके तहत अनेक व्यक्तियों द्वारा शेयर बाजार और क्रिप्टो करेंसी में निवेश किया गया है। इसके बावजूद कि क्रिप्टो करेंसी का भारत में कोई वैधानिक आधार नहीं है। इससे अनिश्चितता और भी बढ़ सकती है, जिसे हमें समझना होगा। और कोविड-19 में जिस प्रकार से तनाव आधारित निर्णय बढ़ रहे हैं, उसको समझते हुए मनोवैज्ञानिकों द्वारा कार्य किए जाने की आवश्यकता है और सरकारों द्वारा भी इसमें विविध प्रकार के गैर सरकारी संगठनों का सहयोग लेकर कार्य करना होगा। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर आठ में दिए गए एक अन्य आलेख की, जिसका संबंध जीएस पेपर थ्री में पर्यावरण और पारिस्थितिकी से है। यह संदर्भित है गंगा नदी और माइक्रोप्लास्टिक से। हाल ही में गंगा नदी के जल पर एक गैर लाभकारी पर्यावरणीय संस्था यानी एनजीओ टॉक्सिक लिंक द्वारा एक अध्ययन किया गया है और इससे उसने इस बात को साबित किया है कि किस प्रकार से गंगा नदी के जल में माइक्रोप्लास्टिक बढ़ रहा है, जो पर्यावरणीय दृष्टिकोण से काफी हानिकारक हो सकता है। जब हम बात करते हैं माइक्रोप्लास्टिक की, तो माइक्रोप्लास्टिक एक ऐसा प्लास्टिक होता है जो काफी छोटे आकार का होता है और इसे 5 मिलीमीटर से कम आकार के छोटे प्लास्टिक के टुकड़े के रूप में परिभाषित किया जाता है। माइक्रोप्लास्टिक में हम भांति-भांति के उदाहरणों को शामिल करते हैं, जिसमें माइक्रोबीड्स का महत्वपूर्ण स्थान है। माइक्रोबीड्स 1 मिलीमीटर से कम के ठोस प्लास्टिक कण होते हैं जो सौंदर्य प्रसाधन और व्यक्तिगत देखभाल उत्पादों में प्रयोग किए जाते हैं। इसमें हम औद्योगिक स्क्रबर को भी रख सकते हैं जो आक्रामक विस्फोटक सफाई के लिए प्रयोग किए जाते हैं। इसमें कपड़ों के क्षेत्र में इस्तेमाल किए जाने वाले माइक्रोफाइबर को भी शामिल किया जाता है। प्रक्रिया के दृष्टिकोण से सौंदर्य प्रसाधन और व्यक्तिगत देखभाल उत्पादों के अलावा अधिकांश जो माइक्रोप्लास्टिक का निर्माण होता है वह प्लास्टिक के बड़े टुकड़ों के टूटने के परिणाम स्वरूप होता है, जो रिसाइकिल्ड नहीं होते हैं और धूप या भौतिक क्रियाओं के कारण टूट जाते हैं। इस प्रकार की माइक्रोप्लास्टिक जब जलीय तंत्र में शामिल हो जाती है तो यह कछुओं और पक्षियों सहित जलीय जीवों को काफी नुकसान पहुंचाती है, क्योंकि इन जलीय जीवों के द्वारा इनको ग्रहण कर लिया जाता है और वे उसको पचा पाने की स्थिति में नहीं होते हैं, जिससे उनके शरीर पर काफी हानिकारक प्रभाव देखा जाता है। माइक्रोप्लास्टिक शरीर में जाने के पश्चात पाचन तंत्र को अवरुद्ध करता है और उन जलीय जीवों आदि के खाने के व्यवहार को भी बदल देता है। ये समुद्री जानवरों में वृद्धि और उनकी प्रजनन उत्पादन क्षमता को भी कम कर देता है, जिससे उनके समक्ष विलुप्ति का खतरा बढ़ जाता है। इसी के चलते हमें माइक्रोप्लास्टिक को कम किए जाने के लिए प्रयासों को करना होगा। इसके लिए बेहद जरूरी है कि हम एक ही बार में प्रयोग किया जा सकने वाले प्लास्टिक यानी सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग को कम करने के लिए प्रयास करें, जिसमें हम मल्टी लेयर पैकेजिंग और प्रोटेक्टिंग पैकेजिंग में प्लास्टिक के प्रयोग को कम करें, क्योंकि यह प्लास्टिक प्रदूषण का प्रमुख और खतरनाक स्रोत है। इसके लिए जरूरी है कि हम कर छूटों को प्रदान करें, अनुसंधान और विकास निधि का प्रयोग करें, प्रौद्योगिकी के आधार पर इसको कम करने का प्रयास करें और इसमें सरकारों के साथ ही निजी क्षेत्र की भागीदारी को भी बढ़ावा देने के लिए कार्य करना होगा। इसमें हमें कोशिश करनी होगी कि हम एकल उपयोग वाली वस्तुओं को रिसाइकिल कर सकें और कचरे को संसाधन में बदलने वाली परियोजनाओं का समर्थन करें। साथ ही हमें बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक और खाद्य प्लास्टिक आदि को भी बढ़ावा देने की जरूरत है, क्योंकि खाद्य प्लास्टिक आदि का निर्माण खोई, कॉर्न स्टार्च और अनाज के आटे से होता है और इसको काफी आसानी से पुनर्चक्रित किया जा सकता है। यदि हम इस प्रकार के प्रयासों को करेंगे तो निश्चित ही जलीय तंत्रों में जो इस प्रकार की समस्या देखी जा रही है उसका हम समय रहते निवारण कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न की। पहला प्रश्न है, सहकारिता को बढ़ावा देने की दिशा में भारत सरकार द्वारा प्रस्तुत संतानवेवें संविधान संशोधन की सुप्रीम कोर्ट के हालिया निर्णय की पृष्ठभूमि में चर्चा करें। पंद्रह अंक दो सौ पचास शब्द। दूसरा प्रश्न है, उपभोक्ता संरक्षण अधिकारों की दिशा में नवीन ई-कॉमर्स नियम एक स्वागत योग्य कदम है, किंतु ये भी आलोचनाओं से रहित नहीं है। चर्चा करें। पंद्रह अंक दो सौ पचास शब्द। पहले उत्तर की संरचना की भूमिका में आप सहकारिता का सामान्य परिचय देंगे और इसके मुख्य भाग में आप संतानवेवें संविधान संशोधन के कुछ प्रमुख प्रावधानों की व्याख्या करेंगे। फिर आप इसकी कुछ सीमाओं का उल्लेख करेंगे और इसके संदर्भ में आप सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का भी वर्णन करेंगे। फिर आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रस्तुत करेंगे और इस रूप में आपका उत्तर पूर्ण होगा। दूसरे उत्तर की संरचना की भूमिका में आप सरकार द्वारा प्रस्तुत किए गए नवीन ई-कॉमर्स नियमों का सामान्य परिचय देंगे और इसके मुख्य भाग में आप ई-कॉमर्स नियमों की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताओं की चर्चा करेंगे और साथ ही कुछ आलोचनाओं को भी स्पष्ट करेंगे। फिर आप आलोचना निवारण के कुछ उपायों को स्पष्ट करेंगे और इस प्रकार से एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रस्तुत करते हुए अपने उत्तर को पूर्ण करेंगे। BYJU'S IAS Hindi के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।